जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, केवल एक ही शनिवार करना है इस उपाय को, फिर देखो माता काली आपके पास कैसे खुद चल के आएगी। जी हाँ भक्तों, जितने भी मेरे काली माँ के भक्त हैं, जो माँ भगवती माँ काली को बुलाना चाहते हैं, माता से बात करना चाहते हैं, माता से कुछ पूछना चाहते हैं, माता से अपना कोई कार्य कराना चाहते हैं, तो ये वीडियो उन्हीं भक्तों के लिए होने वाली है। और आज मैं आपको इस वीडियो में केवल एक उपाय बताऊंगी, जिस उपाय को आप शनिवार के दिन करके माँ काली को साक्षात रूप में अपने घर में बैठा सकते हो। जिस समय आप माता को बुलाओगे उस समय माता आपके पास आएगी, जो माता से पूछोगे सब कुछ बताएगी, हर चीज़ की जानकारी आपको माता देने लगेगी। अभी काफ़ी सारे भक्त हैं माँ काली के जो पूजा पाठ तो अपने घर में करते हैं कंटिन्यू, प्रतिदिन की भी करते हैं, हफ्ते में जैसे मर्जी करते हैं। तो उन लोगों के साथ क्या होता है कि पूजा पाठ बहुत करते हैं, मंत्र जाप भी करते हैं, माता के मंदिरों में जाके हाजिरियाँ भी भरते हैं, ताकि माता हमसे खुश हो, माता हमारे कार्य सिद्ध करे, माता को जब हम बुलाएं माता हमारे पास आए। सब कुछ करते हैं आज के समय में जितने भी काली माँ के भक्त हैं। लेकिन कुछ लोगों के साथ क्या होता है, कुछ लोगों को पूजा पाठ करते करते काफ़ी समय हो गया और माता अभी तक उनके पास नहीं आई है, और वो चाहते हैं कि माता उनके पास आए, माँ के वो अच्छे भगत बने और लोगों का भला करें, सभी जितने भी बीमार रोगी व्यक्ति हैं उनको ठीक करें। तो आपको कुछ नहीं करना है, पूजा पाठ आप जैसी करते वैसी करना, ठीक है। मंत्र जाप जो जपते हैं वही जपना। बस मैं आप लोगों को एक उपाय बताऊंगी छोटा सा, उस उपाय को आपको कर लेना है। जैसे ही आप वो उपाय कर लेते हैं तो ये एक ही बार आपको करना है शनिवार को। अब ये उपाय करते ही आप खुद देखना कि आपके पास माँ काली कैसे चल के आएगी। सबसे पहला रूप आपको माता कौन सा दिखाएगी, सब कुछ बताऊंगी। पर बताने से पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment जरूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। अभी आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है, अगर आप लास्ट तक देखेंगे तभी आपकी समझ में आएगा। तो भक्तों ध्यान से सुनो जो मैं आपको उपाय बताने जा रही हूँ। आप लोगों को माँ काली को बुलाने के लिए कुछ नहीं करना है, बस शनिवार के दिन माँ काली के मंदिर में जाके छः चीज़ें चढ़ा देना, जो मैं आपको वीडियो में बताने वाली हूँ। अगर मान लीजिए आप ये छः चीज़ें माता के मंदिर में शनिवार के दिन जाकर चढ़ा देते हैं तो एक ही बार आपको चढ़ाना है, दस बार नहीं चढ़ाना है। और एक बार चढ़ा के आप देख लो, हंड्रेड परसेंट मेरी गारंटी है और मुझे माता पे पूरा भरोसा है कि जब ये चीज़ें आप चढ़ाएंगे तो माता आपके पास आएगी। और ऐसा मैं आपको नहीं बता रही हूँ, ऐसा मैंने कुछ लोगों को बताया है जिन्होंने इस कार्य को किया है और आज वो मेरा धन्यवाद करते हैं कि आपकी कृपा से माँ भगवती हमारे साथ है। हमें माता से कुछ पूछना होता है तो हमें माता बताती है, हम जो भी बात करते हैं माता सब कुछ बताती है, सही रास्ता दिखाती है। आज भी वो लोग बोलते हैं। तो आज मैं आपको भी बता रही हूँ कि आप अगर पूजा पाठ करते करते थक चुके हैं, अभी तक भी माता का कोई आने का आपके पास वो नामो निशान नहीं है, आपने गुरु भी बना लिया, गुरु धारण कर लिया, सब कुछ कर लिया, लेकिन तब भी माता नहीं आ रही, तो मेरे कहने से एक बार शनिवार के दिन इस कार्य को कर लेना जो उपाय मैं बता रही हूँ। छः चीज़ें आपको मंदिर में जाकर चढ़ानी है। पहली चीज़ में आपको एक लेना है पानी वाला नारियल, ठीक है। नारियल के ऊपर आपको लाल सिंदूर का सातिया बना लेना है। सातिया बनाने के बाद नारियल को अलग रखना है। दूसरी चीज़ में पांच नींबू ले लेना, ठीक है। तीसरी चीज़ में दस बतासे ले लेना और बीस लौंग ले लेना। और चौथी चीज़ में एक मीठा पान ले लेना। पांचवी चीज़ में आप लोगों को पांच जायफल लेने हैं। और छठवीं चीज़ में आप लोगों को माता के लिए पांच पेड़े लेने हैं, ठीक है। बस यही छः चीज़ें हैं जो मैंने अभी आपको बताई हैं, इन्हीं का आपको इस्तेमाल करना है। अब इन छः चीज़ों को क्या करना है, जैसे कि आपके आसपास के एरिया में कोई भी काली माता का मंदिर हो, माता दुर्गा का मंदिर हो, किसी भी देवी शक्ति का अगर आपके आसपास के एरिया में मंदिर है तो वहीं जाके आप इस कार्य को कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि काली माता का मंदिर होगा तो आप वहीं करेंगे, किसी भी देवी के मंदिर में इसे कर सकते हैं। बस क्या करना क्या है, मंदिर में जाके अपने साथ में कम से कम दस कपूर लेकर चलना। अपने साथ में जब ये चीज़ें लेके जाओगे, दस में से चार पांच कपूर मंदिर के अंदर बैठ के कोई भी साफ़ सुथरी आपको जगह दिखे, साफ़ सुथरा करके उनमें से चार पांच कपूर जला लेना और माता को पेड़े, मीठा पान, लौंग बतासे, नींबू, जायफल, ये चीज़ें आप अपने हाथों से मंदिर में बैठ कर चढ़ा देना, ठीक है। अब आपके पास क्या बचेगा, आपके पास बचेगा पानी वाला नारियल। ये सबसे पहले जब आप मंदिर में एंटर करोगे, यानी मंदिर के अंदर घुसोगे, सबसे पहले माता की मूर्ति के पास जाके आप अपने हाथों से नारियल की भेंट उनके चरणों में धर देना। और बाकी जो चीज़ें मैंने अभी बताई हैं, इन चीज़ों को आपको अपने हाथ से कपूर के ऊपर माता को भोग लगाना है मंदिर में और माता से कहना है, माता मेरे साथ चल, मेरे घर चल और मैया मुझे शक्ति दे, जब भी मैं तुझे बुलाऊँ तू तब आए, मुझे सच्चा वचन दे। तो ये चीज़ें आप चढ़ाओगे, माता वचन पे आ जाएगी चल के, ठीक है, और आपके साथ आ जाएगी आपके घर में। और माँ भगवती को जब भी कभी आप याद करोगे, बुलाओगे माता को, कुछ भी पूछना हो अपने बारे में, अपने घर के बारे में, अपने परिवार के बारे में, किसी भी चीज़ की जानकारी चाहिए हो, तो जब माता को बुलाओगे तब माता आपके पास आएगी, चाहे आधी रात को बुलाओ, चाहे कभी भी बुलाओ, ठीक है। तो मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। अभी आपको कुछ पूछना है नीचे कमेंट करके पूछ लेना, मैं आपका जवाब ज़रूर दूंगी। अभी हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव। माँ काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें, खुश रहे आप और आप लोगों का परिवार। जय माता काली।